किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम सरसों की खेती के बारे में बात करने वाले हैं। सरसों की फसल से हम अच्छा उत्पादन किस प्रकार से ले सकते हैं, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ बात करने वाले हैं। अगर आप सरसों की खेती करते हैं तो सरसों की खेती में आपको बहुत सारे खाद डालने पड़ते हैं, तब जाकर सरसों की फसल से आप अच्छा उत्पादन ले पाते हैं। परंतु किसान भाइयों, इसके बाद में भी आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान में होना चाहिए, जैसे कि कौन से समय पर हमें कौन सा खाद डालना है और सरसों की फसल में मुख्य रूप से कौन सा खाद डालना सबसे ज़रूरी होता है, इसके बारे में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और एक ऐसे ही खाद के बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं जिसका उपयोग सरसों की फसल में करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप यह खाद सरसों की फसल में नहीं डालते हैं तो आपकी पैदावार 25 से 30 परसेंट कम निकलेगी। जी हाँ किसान भाइयों, अगर आप इस खाद को मिस करते हैं तो 25 से 30 परसेंट पैदावार आपकी कम निकलेगी। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर करना, ताकि सब किसान भाइयों को इसके बारे में जानकारी हो सके। किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सबसे पहले नीचे दिए लाल अक्षर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास में आए घंटे के निशान को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, आप समय पर जानकारी देख पाएँ। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम जिस खाद के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है सल्फर। जी हाँ किसान भाइयों, सरसों की फसल एक तिलहन फसल है, यानी कि सरसों की फसल में तेल की सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है। अगर आप सरसों की खेती से अच्छा उत्पादन लेना चाहते हैं तो सरसों का जो दाना होता है उसको आपको कठोर बनाना है और उस दाने में तेल की मात्रा को बढ़ाना है। अगर तेल की मात्रा ज़्यादा रहेगी तो उसमें वज़न ज़्यादा उतरेगा, वज़न ज़्यादा उतरेगा तो आपकी पैदावार सबसे बढ़िया निकलेगी। अब उस दाने में तेल भराव अच्छे से हो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो उसके लिए सल्फ़र डालना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। किसान भाइयों, अगर आप सल्फ़र डालते हैं अपनी सरसों की खेती में तो मैं 100 परसेंट गारंटी के साथ में कहता हूँ कि आपकी सरसों की जो पैदावार होगी पिछले साल के मुकाबले काफ़ी अच्छी निकलेगी। हालांकि बहुत सारे किसान भाई सर, सल्फ़र का उपयोग करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे किसान भाई हैं जो केवल डीएपी डाल देते हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं डालते हैं। तो किसान भाइयों, आप अगर डीएपी डालते हैं या फिर एनपीके बारह बत्तीस सोलह डाल रहे हैं या फिर इसके अलावा कोई सा भी खाद, देसी खाद डाल रहे हैं, तो भी आपको सल्फ़र अलग से डालना पड़ेगा। जैसे कि आप 80 परसेंट डब्ल्यू डी जी भी डाल सकते हैं या फिर 90 परसेंट डब्ल्यू डी जी सल्फर का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन आपको या तो 80 परसेंट या फिर 90 परसेंट डब्ल्यू डी जी सल्फर का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। तीन से चार किलोग्राम या फिर पाँच किलोग्राम आप प्रति एकड़ के हिसाब से सल्फर का यूज़ ज़रूर करें। जब आप सरसों की बुआई करते हैं तो उस समय पर आपको डीएपी खाद के साथ में मिलाकर पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से सल्फर डालना है। आप किसान भाइयों, अगर आपने बुआई कर दी है तो इसके बाद भी आप सल्फर का यूज कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप बुआई के समय ही कर सकते हैं। आप कई प्रकार के तरीके से सल्फ़र का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आप स्प्रे के माध्यम से भी सल्फ़र का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो बाद की प्रक्रिया है, यानी कि जब फसल पचास साठ दिन की होती है तो उस समय पर स्प्रे हम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने बुआई नहीं की है तो बुआई के समय ये मुख्य रूप से ध्यान दीजिएगा कि आपको सल्फ़र ज़रूर डालना है। किसान भाइयों, अगर आपने सल्फ़र मिस किया तो सोच लेना, समझ लेना आपकी सरसों की पैदावार इस साल कम निकलेगी। इसलिए अगर आपने बुआई के समय सल्फ़र का यूज़ कर कर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहता है। अगर आप बाद में करना चाहते हैं तो भी बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन सल्फ़र को मिस मत करना। किसान भाई, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। किसान भाई, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर खेती बाड़ी से संबंधित तमाम प्रकार की वीडियो आपको देखने को मिलती रहती है। जय जवान, जय किसान।